बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। Aslam Alaikum viewers, उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। मैं हूं मरियम अकबर, हमारे चैनल Easy Cooking में आपको खुशामदीद। आज आपके लिए बहुत ही मज़ेदार से beef bhuna huya gosht की रेसिपी लेके आए हैं। पंजाब में शादी ब्याह हो या फिर कोई भी खुशी का त्यौहार, इसी तरह से bhuna hua gosht तैयार किया जाता है। तो चलिए रेसिपी बनाना स्टार्ट करते हैं। यहाँ लिया हमने प्रेशर कुकर, वन के जी लिया हमने beef का gosht और beef के gosht को हम प्रेशर कुकर में डालेंगे। दो मीडियम साइज़ के प्याज लिए जिसे हमने स्लाइस में काट लिया है, ये भी gosht में शामिल कर देंगे। यहाँ लिए हमने तीन बड़े साइज़ के टमाटर और इसे छोटे पीसेस में कर लिया है, ये भी शामिल कर देंगे। तो दो चम्मच शामिल करेंगे हम इसमें फ्रेश कुटा हुआ लहसुन अदरक का पेस्ट। और अब शामिल कर देंगे हम इसमें स्पाइसेस, जो कि लिया डेढ़ चम्मच सुरख मिर्च का पाउडर, एक चम्मच ज़ीरा पाउडर, दो चम्मच लिया हमने धनिया पाउडर, एक चम्मच लिया हमने कश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर, एक चम्मच नमक शामिल कर रहे हैं और हाफ चम्मच हम इसमें हल्दी शामिल कर रहे हैं। तमाम मसालों को gosht में शामिल करने के बाद अब हम शामिल करेंगे इसमें पानी। पानी में इसमें एक लीटर शामिल कर रही हूँ क्योंकि beef का gosht है तो गलने में थोड़ा सा टाइम लेता है। तो यहाँ प्रेशर कुकर का ढक्कन बंद करने के बाद अब हम इसे तीस मिनट तक पकाएंगे। तो यहाँ पे तीस मिनट हो गए हैं। तो अब हम चेक कर लेते हैं कि gosht हमारा गला है कि नहीं। तो ये देखिए माशाल्लाह से gosht हमारा गल गया है और इसे अब हम पैन में निकाल लेंगे। तो यहाँ पे अब पैन में जो थोड़ा सा पानी है उसे ड्राई कर लेंगे। तो अब हम इसमें शामिल कर देंगे एक कप ऑयल और ऑयल शामिल करने के बाद अब हम इसे अच्छी तरह से भूनेंगे जब तक कि इसमें जो पानी है वो खुश्क नहीं हो जाता। तो यहाँ पे फ्लेवर के लिए हम इसमें सब्ज़ इलायची शामिल करें, इससे बड़ी अच्छी खुशबू आएगी। तो यहाँ पे gosht को भूनते हुए पाँच मिनट हो गए हैं। तो ये देखिए इसमें जितना भी पानी था वो सारा खुश्क हो गया है। तो अब हम इसमें शामिल करेंगे एक कप दही। दही को मैंने अच्छी तरह से फेंट लिया था। तो अब दही शामिल करने के बाद अब मज़ीद हम इसे तीन से चार मिनट तक पकाएंगे ताकि ऑयल सेपरेट हो जाए और दही का पानी भी खुश्क हो जाए। तो ये देखें दही का पानी खुश्क हो गया है। तो लास्ट में हम इसमें एक चम्मच शामिल कर रहे हैं ब्लैक पेपर। तो ये बहुत ही मज़ेदार सा हमारा beef bhuna huya gosht तैयार हो गया है। तो अब हम इसे सर्विंग प्लेट में निकालेंगे। तो आप इसे रोटी के साथ खाएं या फिर नान के साथ, ये दोनों के साथ ही परफेक्ट लगता है। बहुत ही मज़ेदार ये तैयार होता है। सॉफ्ट तो इतना कि मुंह में जाते ही घुल जाए। आप मेहमानों के आने पे बनाएंगे तो इंशाल्लाह आपके दस्तरखान को ये चार चांद लग जाएंगे। बहुत ही मज़ेदार ये beef bhuna huya gosht हमारा तैयार हुआ है। अगर आपको हमारी रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें हमारे चैनल Easy Cooking को और साथ लेके बेल आइकॉन को प्रेस कर दिया करें ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियो आप तक बआसानी पहुंच सके। तो मिलते हैं फिर किसी नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।